हेलो एवरीवन, मेरा नाम जयप्रकाश है, SP CONTRUCTION में स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर के बारे में। बहुत व्यूअर लोग का कमेंट था, सर ये बताइए फ्रेम स्ट्रक्चर का तो आप बताते हैं खर्च कितना जाएगा, लेकिन हमें लोड बेयरिंग घर बनाना है, हमारे पास बजट कम है, तो हम लोड बेयरिंग घर बनाएंगे तो हमें खर्च कितना आएगा। तो बहुत सारे कमेंट है, चाहिए तो आप कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप पढ़ सकते हैं, आपको वहाँ से मिल जाएगा कि low budget के ऊपर लोड बेयरिंग के ऊपर बहुत सारे कमेंट व्यूअर लोग का है। तो उसी कमेंट का आज मैं वीडियो डिटेल से लेकर आया हूँ कि जो आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। सौ स्क्वायर फुट से लेके हज़ार स्क्वायर फुट तक को आप लोड बेयरिंग घर बनाने के लिए आपको कितना खर्चा आएगा, पूरा एकदम डिटेल से एक्सप्लेन करके देने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो चालू करने से पहले वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए, और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। चलिए दोस्तों वीडियो को चालू करते हैं। दोस्तों लोड बेयरिंग घर बनाना चाहते हैं तो ये तो सबको पता है कि लोड बेयरिंग घर बनाने के लिए कभी भी उसके अंदर स्टील की प्रोवाइड नहीं होती है। क्या होता है, वो होता है आर बी सी स्लैब। तो दोस्तों आप लोग के पता ही है कि जब हम लोड बेयरिंग कंस्ट्रक्शन करते हैं तो यहाँ आपका स्टील की प्रोवाइड नहीं होती है, कॉलम बीम बहुत सारे नहीं आते हैं। यहाँ पे टोटल बांध काम पे हमारा कंस्ट्रक्शन होता है और प्लेन स्लैब बहुत जगह छोटा बीम भी हम डालते हैं। तो पूरा डिटेल से आप लोग को इस वीडियो में मिलने वाला है। तो दोस्तों पहले हम जानेंगे सौ स्क्वायर फुट अगर आप एक दस बाई दस के रूम बना रहे हैं तो उसमें कितना खर्चा जाएगा, वो टोटल मैंने डिटेल से निकाला है। आप लोग स्क्रीन पे देखते जाइए, आप लोग को पूरा अनुभव होएगा। अगर कहीं आपको लगता है ये शंका है तो मैं वहाँ डिटेल से भी आपको बता दूंगा कि यही सही है। तो चलिए स्क्रीन पे अभी चालू करते हैं। दोस्तों सौ स्क्वायर फुट अगर आप घर बना रहे हैं तो सौ स्क्वायर फुट घर बनाने के लिए पहला नंबर ब्रिक्स, पहला उसमें ब्रिक्स का काम लगता है। तो ब्रिक्स आपको अट्ठाईस सौ अस्सी ईंट लगने वाला है, दो हज़ार आठ सौ अस्सी ईंट लगने वाला है सौ स्क्वायर फुट घर बनाने के लिए। अभी ये पूछेंगे आप कैसे दो हज़ार आठ सौ अस्सी ईंट लगेगा, तो आपको मैं पहले कंफर्म कर दूं कि अगर एक बरास अगर दस बाई दस के दीवार लगाते हैं तो सात सौ से साढ़े सात सौ ईंट लगता है, तो सात चौको अट्ठाईस सौ ऐसा ही आपका ईंट टोटल हो गया।
तो आपको ऑटोमेटिक निकल जाता है। 700 से हम पकड़ेंगे एवरेज, लेकिन हमें साढ़े सात सौ का एवरेज पकड़ना है, 720 का। तो 720 के हिसाब से आपको 2880 ईंट एक रूम के चारों बाजू दीवार लगाने के लिए लगता है, जहाँ पे आपकी दीवार की साइज 9 इंची रहती है, क्योंकि लोड बेयरिंग घर बनाते टाइम अक्सर 9 इंची ही दीवार आपको लेना चाहिए। उसके बाद हम बात करते हैं सीमेंट का। सीमेंट हमें कितना बैग लग जाएगा, तो आपको एक दीवार में चुनाई से लेके प्लास्टर तक चार से साढ़े चार बैग तक पूरा टोटल खर्च आता है। तो आपकी चार दीवार है तो चार चौको चौबीस, और ऊपर छत में एक ब्रास अगर कंक्रीट करते हैं, प्लेन कंक्रीट है, तो आपको पाँच से छः बैग वो लगता है क्वांटिटी का। तो टोटल आपका बैग कम से कम अट्ठाईस से उनतीस गुनी बीच में लगता है। तो हम एक साढ़े अट्ठाईस के एवरेज से पकड़ेंगे कि आपको सौ फुट घर बनाने के लिए साढ़े अट्ठाईस पोती सीमेंट आपको लगेगा। उसके बाद हम बात करते हैं स्टील का। स्टील कितना लगेगा, तो आपको लोड बेयरिंग का जब आरबीसी स्लैब बनाते हैं तो आपको उसके अंदर स्टील डेढ़ के जी से लेके पौने दो के जी तक आपको पर स्क्वायर फुट स्टील लगता है। मतलब सौ स्क्वायर फुट घर बनाने के लिए डेढ़ कुंटल से लेके पौने दो कुंटल आपका स्टील लगे जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं गिट्टी का। गिट्टी कितना लगेगा, तो आप अगर 100 स्क्वायर फुट का घर बना रहे हैं तो आपका टोटल 70 फुट गिट्टी लगेगा, जिसमें लिंटन और स्लैब के मिला के हो जाएगा 70 फुट गिट्टी 100 फुट स्लैब के लिए। उसके बाद हम बात करते हैं सेंड का। तो सेंड आपको चुनैया से लेके प्लास्टर से और छत लगाने तक का आपको सेंड एक सौ चौहत्तर क्यूबिक फुट आपका सेंड लगता है, जिसमें टोटल चुनैया, प्लास्टर और आपका स्लैब के साथ में आता है। तो एक सौ चौहत्तर क्यूबिक फुट मतलब सी एफ टी बोलिए या क्यूबिक फुट बोलिए एक ही होता है। तो ये आपको एक सौ चौहत्तर क्यूबिक फुट लगेगा। अभी इसका हम रेट बात कर लेते हैं कि पैसा कितना हो जाएगा 100 square foot load bearing structure बनाने के लिए। तो आपको लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर बनाने के लिए अट्ठाईस सौ अस्सी ईंट का अगर हम हमारे यहाँ सात रुपया रेट है, आपके यहाँ कम रेट रहेगा तो कम रेट से आप हिसाब कर लीजिएगा। ऐसा नहीं है कि आप सात रुपये का ही रेट पकड़िएगा। तो सात रुपया से ईंट का टोटल बीस हज़ार एक सौ साठ रुपया सौ स्क्वायर फुट रूम बनाने के लिए ईंट लगता है। उसके बाद हम बात करते हैं स्टील का, सॉरी उसके बाद हम बात करते हैं सीमेंट का। तो सीमेंट का साढ़े तीन सौ रुपया बैग है सीमेंट आज की डेट में हमारे यहाँ, आपके यहाँ कम रहेगा तो कम से लगा लेना। तो आपका टोटल सीमेंट का साढ़े अट्ठाईस गुनी का कितना हो जाएगा आपका नौ हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये आपका सीमेंट में चला जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं हमारा स्टील का। तो एक सौ पचहत्तर के जी स्टील का पचपन रुपये आज के डेट में रेट है, तो पचपन रुपये से आपका नौ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपया हो जाएगा। उसके बाद हम बात करते हैं एग्रीगेट का। तो एग्रीगेट जो हमारी गिट्टी है, हमारे यहाँ बहुत सस्ता मिल जाती है गिट्टी। तो गिट्टी का हमारा रेट पड़ जाता है पैंतीस रुपया। पैंतीस रुपये से टोटल आपका चौबीस सौ पचास रुपया आपका हो जाएगा। दो हज़ार चार सौ पचास रुपये के एग्रीगेट लगता है सौ स्क्वायर फुट घर बनाने के लिए। उसके बाद हम बात करते हैं सेंड का। सेंड का कितना पैसा लगता है, तो सेंड आपका एक सौ चौहत्तर क्यूबिक फुट है। तो सेंड का कम से कम रेट अभी हमारे यहाँ पैंसठ रुपया है, आपके यहाँ साठ पैंसठ सत्तर जो भी है उसके हिसाब से कैलकुलेशन करना। तो पैंसठ रुपया से कितना हो जाएगा क्यूबिक फुट का, तो ये आपका हो जाएगा ग्यारह हज़ार तीन सौ दस रुपया आपका सेंड का हो जाएगा। <clears throat> उसके हम बाद हम बात करते हैं, तो हो गया टोटल डिटेल से सौ स्क्वायर फुट में। अभी आपको ये पता चल गया कि सौ स्क्वायर फुट घर बनाने के लिए हमें कौन सा मटेरियल का कितना पैसा देना है। तो हम इसको टोटल मारेंगे कितना हो जाएगा। तो ब्रिक्स का हमारा बीस हज़ार एक सौ साठ रुपया, सीमेंट का नौ हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपया, स्टील का हमारा नौ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपया, एग्रीगेट का चौबीस सौ पचास रुपया और सेंड का बात करेंगे ग्यारह हज़ार तीन सौ दस रुपया। हम बात करेंगे तिरपन हज़ार दो सौ पचास रुपये में आपका सौ स्क्वायर फुट घर बनता है Load Bearing. अगर हमें एक हज़ार स्क्वायर फुट घर बनाना है तो कैसे निकालेंगे, तो आपको एक हज़ार स्क्वायर फुट घर बनाने के लिए जो भी ये मटेरियल है, जैसे हमारा सौ स्क्वायर फुट में बीस हज़ार एक सौ साठ रुपये के ब्रिक्स लग रहे, तो हमको इसको क्या करना है, दस से गुना करना है। दस से गुना करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा दो लाख एक हज़ार छः सौ रुपया हमारा ब्रिक्स में चला जाएगा एक हज़ार स्क्वायर फुट का काम करने के लिए। उसके बाद सेंड, उसके बाद हम बात करेंगे सीमेंट का, तो सीमेंट नौ हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये के, इसमें दस से गुना करेंगे तो आपको निन्यानवे हज़ार सात सौ पचास रुपये आपका सीमेंट का चला जाएगा। अब स्टील के बात करेंगे तो नौ हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये में दस से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा छियानवे हज़ार दो सौ पचास रुपया। उसके बाद हम बात करेंगे, उसके बाद हम बात करेंगे गिट्टी का, तो गिट्टी का आपका चौबीस हज़ार <clears throat> गिट्टी गिट्टी उसके बाद हम बात करेंगे गिट्टी का, तो गिट्टी के कितना हो गया दो हज़ार चार सौ पचास रुपया। इसमें हम दस से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा चौबीस हज़ार पाँच सौ रुपया। उसके बाद हम बात करते हैं सेंड का, तो सेंड का हमारा ग्यारह हज़ार तीन सौ दस रुपया, इसमें हम दस से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा एक लाख तेरह हज़ार एक सौ रुपया आपका सेंड का लगेगा। तो हम टोटल अमाउंट एक जगह करेंगे तो हमारा हो जाएगा पाँच लाख पैंतीस हज़ार दो सौ रुपया हमारा टोटल एक हज़ार square foot load bearing structure बनाने के लिए आपका टोटल खर्च जाता है।
तो आप ये समझ सकते हैं कि कितना हमारे को डिफरेंस होता है। अगर यहीं पे अगर स्ट्रक्चर फ्रेम आपको बनाना रहे एक हज़ार स्क्वायर फुट, तो आपको कम से कम एक हज़ार स्क्वायर फुट स्ट्रक्चर फ्रेम बनाने के लिए कम से कम आठ से साढ़े आठ लाख रुपये खर्चा जाता है और Load Bearing में आपका पाँच लाख पैंतीस हज़ार रुपये जाता है। तो तीन से साढ़े तीन लाख रुपये का आपका Load Bearing से और हमारा स्ट्रक्चर फ्रेम में फ़र्क आता है। अभी हम बात करेंगे, आप सोचते रहेंगे फिनिशिंग के अंदर के काम क्यों नहीं बताए, colour, putty, plumbing, light fitting, tiles fitting, ये सब। तो जैसे हम स्ट्रक्चर फ्रेम में ये सब लगाते हैं मटेरियल, वही मटेरियल ये तो अंदर फिनिशिंग में लगेगा, जो भी इंटीरियर के काम रहेगा। जैसे हम Load Bearing घर बनाएंगे या हम फ्रेम स्ट्रक्चर बनाएंगे, लेकिन जो अंदर की मटेरियल होती है उसमें कुछ भी बदलाव नहीं होता है। खाली हमारा स्ट्रक्चर फ्रेम में बदलाव यही होता है कि स्ट्रक्चर फ्रेम में कॉलम आ जाते हैं, कंक्रीट का कास्ट बढ़ जाती है। यहाँ पे कॉलम और कंक्रीट नहीं होती है, पूरा ब्रिक्स पे होता है, इसी वजह से ये डिफरेंस आता है। तो दोस्तों अभी वीडियो पसंद आ गई है तो वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए, और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिए। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलेंगे।